मित्रों, मार्केट में इस समय कई सारी मतलब बहुत गलत खबरें चल रही हैं। जैसे एक अभी हाल में एक मैसेज बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है फेसबुक हर जगह, तो मुझे कई सारे मेल आए, लगभग 17 से 18 मेल आए कई सारे स्टूडेंट्स के। उन्होंने कहा सर कि दस हज़ार से ज़्यादा विद्यार्थियों को, एग्जैक्ट उन्होंने कुछ आंकड़ा भी भेजा था कि 10,400 कुछ विद्यार्थियों का जो मार्केट में एक न्यूज़ चल रही है कि इतने ज़्यादा विद्यार्थियों को तो सिर्फ 109 कट ऑफ पे सेलेक्ट कर लिया गया है, तो कट ऑफ बहुत ज़्यादा हाई जा रही है, 105 प्लस जा रही है। तो इस संदर्भ में सारी चीज़ें हैं, तो मैं इस संबंध में आपको पूरा बताता हूँ। पूरी मैंने कायदे से सारे जो सोर्स हैं, सारे जो बाकी चैनल भी हैं, यूट्यूब, टेलीग्राम, सारे मैंने फिल्टर करके देखे कि आखिर न्यूज़ में आखिर दम कितना है। तो देखिए, इस खबर पे आगे बढ़ते हैं। इससे पहले एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा कि आज भगवान बिरसा मुंडा जी की जयंती है, 15 नवंबर। तो आज जनजातीय गौरव दिवस मनाया जाता है। तो हमें नमन करना चाहिए एक ऐसे वीर योद्धा का, एक भगवान की श्रेणी में खड़े एक व्यक्ति का, जिन्होंने अपने भाले कुल्हाड़ियों के साथ आगे जो तकनीकी हथियार थे, मतलब कि बंदूक बंद लोग जो खड़े थे, उनके सामने भाले तलवारें लेके खड़े हो गए। तो नमन है भगवान बिरसा मुंडा जी को। यहाँ बात करते हैं कि ये देखिए सामने एक तो ये वायरल चल रहा था फेसबुक पे कि बीपीएससी पीटी कट ऑफ तय नहीं होने के कारण 14 नवंबर को रिजल्ट जारी नहीं कर पाई। अब रिजल्ट 2-3 दिन की देरी से होगा। देखिए, इस समय किसी से भी पूछेंगे, जब रिजल्ट आपका 14 तारीख को नहीं आया, जब यहाँ पर आपका रिजल्ट जो है 14 तारीख को नहीं आया, तो सीधी बात है 2-3 दिन के बाद, अब सीधी बात है यहाँ पर डेट कोई कंफर्म नहीं कर सकता। ये आपका जो रिजल्ट है आज 15 तारीख है, ये अब कभी भी आ सकता है। ये रिजल्ट हो सकता है कि आपको देखने को मिले 16, 17, 18, 19, कभी भी, शायद 16, 17 में भी कम संभावना है। ये रिजल्ट आपको ज़्यादातर आप देखेंगे कि हो सकता है कि 18 से 20 तारीख के बीच में देखने को मिले, क्योंकि नो डाउट कि कुछ कमीशन के अपने मतलब कुछ चीज़ें हैं, खासकर प्रश्नों को हटाया जा रहा है, ओ एम आर शीट को पूरा मूल्यांकन जो है वो किया जा रहा है। अब उसमें भी थोड़ी सावधानियां बरतनी होंगी, क्योंकि कई सारे क्वेश्चनों को हटाया गया है, कई सारे क्वेश्चन के ई ऑप्शन दिए गए हैं। अब आप ही एक बात बताइए, अगर इन्होंने राष्ट्रपति के संबंध में एक प्रश्न पूछा है तो मुझे लगता है कि 99% या 90% क्राउड ले लेते हैं जिसने कि जसवंत सिन्हा वाला क्वेश्चन टिक किया होगा वो सही है। अब आपने 15वें 16वें का ध्यान नहीं दिया तो इसमें विद्यार्थी की क्या गलती है, आप ही बताइए, इसमें विद्यार्थी की आखिर गलती क्या है। और इस तरह के भी सामान्य प्रश्न को अगर कोई विद्यार्थी गलत कर रहा है तो उसे तो इस, इस तरह के प्रश्न का लाभ हो रहा है। तो आयोग को थोड़ा ध्यान देना चाहिए। पता नहीं इनसे 150 प्रश्न भी क्यों नहीं बनते। 150 प्रश्न ये तो विद्यार्थियों से भी अगर बोली लगाएं तो कोई बच्चा 4000 रुपये में इनको सेट बना के दे देगा 150 प्रश्नों का, जिसमें कोई गलती ना हो। भाई आप ऑथेंटिक सोर्स ले सकते हैं, आप मार्केट की 6 से 7 ऑथेंटिक बुक्स एनसीईआरटी बेस पे 150 क्वेश्चन बना के दे दीजिए। और करंट के लिए आप कोई भी न्यूज़पेपर, 2 से 3 न्यूज़पेपर को फॉलो कर सकते हैं, जहां से 20 से 25 प्रश्न बना के दे दीजिए। आखिर आपसे एक प्रश्न ऐसा क्यों नहीं बनता, क्योंकि ये 8-10 प्रश्न ऐसी आम बात नहीं है।
अब जिस बच्चे को जिसने इतिहास पढ़ा है वो कुषाण, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार बहुत फेमस था कुषाणों का, तो कुषाण आंसर लगाएगा। अब आपने जिस समय पेपर बनाया, उस समय जिस समय पेपर बना है तो उस समय एक से डेढ़ महीने पुरानी खबर को कवर किया जाता है। तो पहले आपका जी ट्वेंटी जम्मू कश्मीर था, फिर करंट में दिल्ली था, तो इसमें विद्यार्थी की क्या गलती है? अब इस तरह के आप चार प्रश्न हटा देंगे तो कोई भी 104 से 100 पे आ जाएगा, 108 से 104 पे आ जाएगा, और जबकि मेंस परीक्षा में ना निकलने पे पूरा एक साल चला जाता है विद्यार्थी का। अब यहाँ पर मैं आपको एग्जैक्ट एक आंकड़ा बताता हूँ जो मार्केट में इस समय चल रहा है। तो खबर है कि कट ऑफ ज़्यादा चला गया है अनुमान से अधिक, इसलिए रिजल्ट रुक गया है। कई तरह की बातें चल रही हैं जिसमें एक आंकड़ा जो है वायरल हो रहा है, वो है आपका दस हज़ार चार सौ सैंतालीस वाला आंकड़ा। ये आपका जो आंकड़ा है दस हज़ार चार सौ सैंतालीस, ये वायरल हो रहा है इस समय कि दस हज़ार चार सौ सैंतालीस रिजल्ट पर 109 कट ऑफ गई है। 109 कट ऑफ दस हज़ार चार सौ सैंतालीस पे ही गई है। तो कट ऑफ को अब ऑलरेडी अगर कम करना है तो यहाँ पर विद्यार्थियों को पंद्रह हज़ार तक लेके जाना होगा। तो देखिए ये बिल्कुल बेबुनियाद खबर है, इसमें कोई दम नहीं है, ये सब गलत है। सीधा इस समय मार्केट में बस एक डर है, संशय है, तो उसमें कोई भी चीज़ निकाल दी जा रही है, चल जा रही है, ऐसा कुछ नहीं। आप सीधा मानिए कि जो आपकी जो यहाँ पर कट ऑफ है, मैं आपको कहना चाहूँगा मित्रों कि यहाँ पर आपकी जो बीपीएससी की कट ऑफ है वो इस हिसाब से जितने इन्होंने प्रश्न हटाए हैं 100 से 103 में बहुत सुरक्षित मामला रहेगा। 103 पे तो बहुत सुरक्षित रहेगा। कट ऑफ आपकी यहीं रहनी चाहिए 100 से 103 के बीच में। और महिलाएं आपकी पिचानवे से सतानवे प्रश्न पे बहुत सुरक्षित हैं। 97 क्वेश्चन उनका क्रॉस नहीं होगा, यहाँ मेल लड़कों का 103 क्वेश्चन क्रॉस नहीं होगा। ये मतलब हाईएस्ट कट ऑफ है, ये मतलब इससे नीचे रहनी चाहिए कट ऑफ 199, लेकिन ये आपकी हाईएस्ट है कि 103 को शायद अगर टच ना कर जाए, क्योंकि क्राउड ज़्यादा है और उस हिसाब से कट ऑफ आपकी रह सकती है। लेकिन लास्ट ईयर का देखा जाए तो एक सेंटर में पेपर आपका लीक हुआ था और उसके अलावा भी आपके कई सारे बच्चे जो थे, एक तो एक तो सीट्स भी कम थी और एक पेपर भी लीक हुआ था, कुछ और भी ये सारे कारण रहे हैं जिसके चलते पिछली बार की कट ऑफ 108 को टच कर गई थी। तो इस बार कट ऑफ आपकी मतलब 105 तो क्रॉस नहीं करेगी, लेकिन मैं मानता हूं कि 103 भी क्रॉस नहीं करेगी। आपकी कट ऑफ यही 100 से 103 के आसपास रहेगी। और ये एक अनुमान है, एक जो पुराना एक्सपीरियंस है उसके आधार पे अनुमान है। कुछ ऐसा तो है नहीं कि कमीशन ने इस चीज़ को पब्लिक कर दिया है, क्योंकि कर नहीं सकता, ये बात फिर न्यायालय में चली जाएगी। तो यहाँ पर ये मार्केट में चल रहा था, ये बिल्कुल आपका जो ये आपकी न्यूज़ है मार्केट की, ये पूरी तरह से बेबुनियाद है। रिज़ल्ट आपका अगले दो से तीन दिन में आएगा, इसकी कंफर्म डेट कुछ नहीं है मित्रों। रिज़ल्ट जो है आपका मतलब बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपका रिज़ल्ट जो है सत्रह, अठारह, उन्नीस में आ जाए, लेकिन कंफर्म डेट फ़िलहाल कुछ नहीं है, कोई कंफर्म डेट नहीं है, कोई कुछ नहीं पता आयोग को कितना समय लग रहा है, किस तरह की समस्याएं आयोग में आ चुकी हैं, किस तरह से कॉपी को रिव्यू किया जा रहा है, ये पूरी तरह से आयोग जानता है या कमीशन के अंदर की बात है। जो कमीशन का किचन कैबिनेट है वही जानता है कि चीज़ें कैसे हो रही हैं।
इस तरह की मार्केट में खबर कोई नहीं है। लेने भी जाएंगे तो गेट पे खड़ा बंदा वहीं से बाहर भेज देगा, किसी तरह की कोई न्यूज़ नहीं मिलेगी। बाकी सारे गॉसिप चल रहे हैं। तो आप मान के चलिए कि कटअप आपकी विद्यार्थियों के ही रिव्यू के आधार पर बता रहा हूँ कि इससे ज़्यादा नहीं जानी चाहिए। और यहाँ पर मैं एक बात आपको और कहना चाहता हूँ मित्रों, 67th BPSC की मुख्य परीक्षा को समय कुछ नहीं बचा, समय बहुत ज़्यादा कम है। एक तरह से सही से देखा जाए तो मात्र आपके पास 40 दिन का समय बचा है।